हेलो जी क्याम चटाय में जै शे राम, जै हनुआँ जैसे हमारे जो अच्छे कर्म होते हैं वो हमें प्रोटेक्ट करते हैं यानि की जैसे हम कुछ ऐख कर्म ही थे जो हमारा अब याप देखिए रहे हैं इसको लगी हुई है तो जब कुछ होना होता है ना तो उसे कोई टाल नहीं सकता है जब जो होना होता है जिस समय पर होना होता है वो ही जाता है चाहे हम कितनी भी कोशिश कर ले उसे टालने के लेकिन हम उसे टाल नहीं सकते हैं लेकिन कुछ अच्छे कर्म होते हैं जिसके वज़े से यह चीजे बहु फोड़े से पर पूरी हो जाती है तो इस तरह से कुछ हमारे साथ भी हुआ तो और मैं तो पता है ne आप लीकोता हनुमान जी की वीडियो शेएर करती रहती हूँ तो ये हनुमान जी की क्रिपा ही कहेंगे जो बहुत कुछ गलत होने से बच गया और यहनमान जी की ही किलपा है जो बच गया तो होने को कोई डाल नहीं सकता तो चलिए एक स्टोरी के जरी हम समझते हैं कि कैसे ठीक है तो एकना पेड़ पे तोता रहा करता था तो उस पेड़ पे जो तोता था ना उसने पेड़ के नीचे से यम्राजी को निकलते हुए तोता था यम्राजी को हसता हुए देखकर वहती जादा डर गया घबरा गया इतना जादा वह डर गया कि उसे मुखार आ गया और उस तोते का जो दोस्त था वह थे गरूर थे उन्होंने यह सिच्वेशन देखा कि उसके बाद तोते से पूछा कि क्या हुआ तो तोते ने बताए कि यम्राजी नीचे सनिकले और बहुत जोड से मुझे देखकर हसे यानि कि मुझे लेने आएंगे हो सकता है कुछ भी हो सकता है तो गरूर ने कहा कि अब तुम्हें इतना डर लग रहा है तो एक काम करते हैं तो गरूर जी ने उसको अपने पीट पर बिठाया और स तुम बिल्कुल सुरक्षित हो यहां तो कोई नहीं आने वाला है साथ समुंदर पार तुम बिल्कुल सेफ हो इनहां पर उसके बाद वह चले गाए और वह चाह कि यम्राजी से पूछे कि आप उस तोते को देखकर हसे क्यों इतने जोर से हसे क्यों विचारा वो डर गया है उसको तो यम्राजी ने कहा कि मैं बस इसलिए उसे देखकर हसा कि खल उसे एक उची साथ समुंदर पार एक उची पहाड की चोटी पर एक गुफा में उसे बिल्ली के काटने से उसकी मृत्ति होगी लेकिन मैं यह सोच रहा हूँ कि यह तोता पहां तक पहुंचेगा कैसे क बस यही सोच कर मुझे हसी आ गई अब गरूर जी सर पकड़कर वैड़ गए कि लो उसको तो मैं ही वहां तक पहुंचा के आया हूं तो इसी को कहते हैं होनी और होनी को कोई डाल नहीं सकता है रास्ते खुद बखुद बन जाते हैं तो हमारा भी कुछ ऐसा ही हुआ कि हम हम और कहीं ओर तराम पर और हमने फिर सौच की उस ऑस जिस काम के लिए हमें बहु जाना था वो काम अधा घनटा लेट होना था जैसे हम घर से बाहर निकले हं पहुना एंक भ oral जोका तो मैं नहीं मुंचा कि बच्चे के सर दी के कपड़े ले नहीं तो ये काम कर ते मार्केट तोँ क्या हुआ हन्यों हो अGANिकल निकले और जैसे ही में हाइवे था है वी पूल मेरेहा रास्ते में पतं की का नहीं है। और जैसे ही इन्होंने मेरे हजबन बैठे हुए थे और ये गल्ती ही कहेंगे कि बच्चा आगे बैठा हुआ था पता है ना बच्चे मानते नहीं है जल्दी पर कभी कबारी आगे भी बैठ जाता है तो अब हमें थोड़ी ना पता था कि ऐसा कुछ हो जाएगा तो ऐसा मांचा आगे आगे और उन्होंने उनके गले पर हलका सा लगा और उन्हें पता सब गया कि कुछ तो है जैसे अरो बीच हाइवे पर बहुत साज गाड़िया भी होती है स्पीड भी अच्छी खासी होती है तो जैसे ही उन्होंने आगी किया इसके उपर पो मांचा और इसके नाख पर यहां पर लगया कापी जादा लगा है वैसे तो उसके वज़े से यह रोया जैसे ही रोया मैंने पकड़ा फिर उन्होंने बार बैलेंस किया गाड़ी रोकी उसके बाद हमारे पोच्छे करम ही थे या पिर अन्मान जी की कृपा कहो कि राम नाम लिखने मैं काड़ीया थी सभी के सभी और हमारे चस्ट साइट से एक टैंपो हुई निकली काफी लोगों ने तो उस टैंपो वाले को रोक लिया कि साइद इसने कुछ कर दिया हो या एक्सिडेंट हो इसके वज़े से तो ने बोला कि नहीं इसके वज़े से कुछ नहीं हुए पिर की उसे जाने दिया गया उसके बाद इसके दो ब्लड निकलना शुरू गया बहुत जाते ब्लड निए कि रहा है और रहा है कि यह अनुमान जी के बहुत अच्छे लोगे बुष्टा रात में हमद्याबाद में बहुत वहाँ है उसके दूसरे की मदद करने तूरं तरह आत तो किया हमति यहाती हैं लेकिन जब अपन पे आती हुप तो हमारी हिम्मत सहती है बिल्कुल надо like तोकुछ ऐसा ही जा और रोग इस टांब मैंने बहुता कि ईश्टम। पन मैं बोड़ा कि आप लोगों के साथ में वाकी एक भाई बहन्ते हैं पहुचें पहुचे पहुच पुचे और उनके साथ मैं पिछे जो भॉक ही दिखा रहा था उनके साथ बात में हमरा पीचे पहुचे दिलानेことार रए सब कुछ और देन वह भावाना की ख्रपा थी और इससे भी जादा गलत हो सकता था जितना गलत जितना डेंजर हो सकते हैं लेकिन यह अनुमा जी की प्रपा है और मेरा विस्वास और पर के उस दिन कुछ साधा नहीं हुआ बच गए हम और यह सीख भी है कि बच्चों को आगे बाइक पे तो फिल्कुल नहीं भी ठाना चाहिए और बाइक भी पुल्कुल मेंस की स्पीड नहीं चलाने चाहिए विसके स्पीड थी नहीं ज्यादा बट फिर भी अचानक से यह हो जाएगा हमें नहीं पता था और यह हमें जाना कहीं और था लेकिन यह उसी समय पर उसी जगव पर हमाई साथ ही होना था लेकिन इससे भी बड़ा कुछ होन अब हो चाहिए और जितनी हो सब्सक्राइब को को हुषस सेंवाज हो यह मतरा फिल फैंड साथ रहने चाहिए गाहरते हैं ऩाय जुद होशी कारिये तो ह्पानाम नम का जाप करें राम नम का लेखन करें और उन्हामान जीं के पूरा हथा स्वास रखें हर चीज में ह्नमान मेरा साथ देते हैं और वह चल दिए भी ठीक हो जाएगा और जैसे ठीक हो जाएगा मैं फिर देखाऊंगे भी लेखा हुए सुपर मैं बन गया न है अभी के लिए बस इतना ही कॉमेंट में जा श्री रामजे हनुमान जरूर लिखे तो इसे को कहते हैं कि होनी को कोई डाल न हम किसे गलत है हम गलत है जो हम बाहर निकले अब या वो बच्चा जो पतंग उड़ा रहा था जिसके डोरी से यह हुआ या वो समय जिस समय में हम बाहर निकले किसी को गलत नहीं ठहरा सकते हैं तो जो होना होता है वो हो जाता है बस बस इतना है कि कुछ ये करम होते हैं जो जादा होने वाला हो कुछ गलत तो उससे हम बज जाते हैं तो बस अच्छे कर्म करते रहिए और लोगों की मदद करते रहिए बस इतना ही अभी के लिए बस इतना ही में ते नेक्स्ट वेडियो में तब तक लिए चैजिराम चैहनवान